से हमारे चिंकू जी को देख लीजिए, चिंकू जी, चिंटू जी, चिंटू जी, जो चिंटू जी सुबह सुबह उठे बिना कुछ काम धाम के खिड़की पे खड़े हो गए। अब यही हमारा यानी क्या हो रहा है, इस धूप बत्ती के ये जो स्मोक पार्टिकल है, स्मोक पार्टिकल की वजह से ये स्मोक पार्टिकल इससे टकराते हैं और ये लाइट क्या कर रही है, स्कैटरिंग। सुबह सुबह मम्मी झाड़ू लगाती हैं, मतलब मम्मी लगाती हैं, तुम तो लगाते नहीं होगे, तुम तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे बच्चे हो, तो तुम तो प्रोजेक्ट किया। तो देखो जहाँ जहाँ पे मेरी धूप जाएगी, जहाँ जहाँ पे मेरी धूप जा रही है वहाँ की laser lights. Hello students, welcome to Ariser Talent. कैसे हो आप सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हो, मजे में हो, फुल एनर्जी मोड के साथ में आज शुरू करने वाले हैं हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारे chapter the human eye and the colourful world से। अब मैं पहले एक बात पूछना चाहता हूँ, देखो ये जो होने मैं पूछने वाला हूँ ना, ये सबके साथ हुआ होगा, ठीक है, बट काफ़ी लोग, बहुत ही ज़्यादा कम लोग होते हैं जो इस पर फोकस करते हैं कि यार ऐसा कुछ क्यों हो रहा है। सुबह सुबह मम्मी झाड़ू लगाती हैं, मतलब मम्मी लगाती हैं, तुम तो लगाते नहीं होगे, तुम तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे बच्चे हो, तो तुम तो इतना घर के काम करोगे नहीं। पर जब सुबह सुबह तुम्हारी मम्मी झाड़ू लगाती है, तुमने पता है एक चीज़ नोटिस करी होगी, क्या करी होगी मैं बताता हूँ। देखो जैसे मम्मी सुबह, मतलब सुबह का टाइम होगा अराउंड अज्यूम कि एट टू नाइन या हो सकता है सेवन टू एट का टाइम हो, जब सनलाइट आपके रूम में एंटर हो रही हो, मतलब सन की पोजीशन ऑलमोस्ट जो पैरेलल होगा उससे थोड़ा सा ऊपर होनी चाहिए, ठीक है, ताकि वो सनलाइट आपके रूम्स में एंटर कर रही होगी। तो आपने देखा होगा कि रूम में जब सनलाइट विंडोज के थ्रू में रूम में एंटर कर रही होती है तो विंडोज से सनलाइट कुछ इस टाइप से आपको दिखाई दे रही होती है, दिखाई दे रही होती है, बिल्कुल दिखाई दे रही होती है। अब आपने देखा होगा वैसे तो नॉर्मल आपको सनलाइट दिख रही है, लेकिन जैसे ही आपकी मम्मी अपना अस्त्र उठाती हैं जो होता है झाड़ू, और दूसरा तरफ मम्मी अपना एक कपड़ा लेती है, क्योंकि कपड़े से पिटाई करती है सोफे के कवर्स वगैरह की या फिर टीवी के कवर्स की, तो जैसे वो झाड़ू मार रही है या फिर वो कवर्स पे धक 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 करके पिटाई लगा रही है, तो आपने एक चीज नोटिस करी होगी, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपको वो जो सनलाइट विंडोज से enter. Hello students, welcome to Ariser Talent. कैसे हो आप सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हो, मजे में हो, फुल एनर्जी मोड के साथ में आज शुरू करने वाले हैं हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारे chapter the human eye and the colourful world से। अब मैं पहले एक बात पूछना चाहता हूँ, देखो ये जो होने मैं पूछने वाला हूँ ना, ये सबके साथ हुआ होगा, ठीक है, बट काफ़ी लोग, बहुत ही ज़्यादा कम लोग होते हैं जो इस पर फोकस करते हैं कि यार ऐसा कुछ क्यों हो रहा है। सुबह सुबह मम्मी झाड़ू लगाती हैं, मतलब मम्मी लगाती हैं, तुम तो लगाते नहीं होगे, तुम तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे बच्चे हो, तो तुम तो इतना घर के काम करोगे नहीं। पर जब सुबह सुबह तुम्हारी मम्मी झाड़ू लगाती है, तुमने पता है एक चीज़ नोटिस करी होगी, क्या करी होगी मैं बताता हूँ। देखो जैसे मम्मी सुबह, मतलब सुबह का टाइम होगा अराउंड अज्यूम कि एट टू नाइन या हो सकता है सेवन टू एट का टाइम हो, जब सनलाइट आपके रूम में एंटर हो रही हो, मतलब सन की पोजीशन ऑलमोस्ट जो पैरेलल होगा उससे थोड़ा सा ऊपर होनी चाहिए, ठीक है, ताकि वो सनलाइट आपके रूम्स में एंटर कर रही होगी। तो आपने देखा होगा कि रूम में जब सनलाइट विंडोज के थ्रू में रूम में एंटर कर रही होती है तो विंडोज से सनलाइट कुछ इस टाइप से आपको दिखाई दे रही होती है, दिखाई दे रही होती है, बिल्कुल दिखाई दे रही होती है। अब आपने देखा होगा वैसे तो नॉर्मल आपको सनलाइट दिख रही है, लेकिन जैसे ही आपकी मम्मी अपना अस्त्र उठाती हैं जो होता है झाड़ू, और दूसरा तरफ मम्मी अपना एक कपड़ा लेती है, क्योंकि कपड़े से पिटाई करती है सोफे के कवर्स वगैरह की या फिर टीवी के कवर्स की, तो जैसे वो झाड़ू मार रही है या फिर वो कवर्स पे धक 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 करके पिटाई लगा रही है। तो आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपको वो जो सनलाइट विंडोज से एंटर हो रही थी ना, उसमें आपको कुछ दिखेगा। अब वो क्या दिखेंगे? वो छोटे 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 सैंड पार्टिकल्स, डस्ट पार्टिकल्स, ये सब आपको दिखाई देंगे, जो मम्मी ने झाड़ू के टाइम पे उड़ाए, या फिर मम्मी ने गद्दे, मतलब सोफे के, क्या बोलते हैं, सोफे का कवर होगा, या फिर हो सकता है टीवी का कवर, या आपके बेडशीट को जब झाड़ा होगा ऐसा करके ये, ये वेव आया होगा। ये मेरा तो वेव अच्छा नहीं आ रहा, अच्छा इसका वेव आ गया, मेरा वेव नहीं आया, इसका वेव आ गया। देख लो ऐसा होता है यहाँ पे, मेरे वेव से पहले इसका वेव आ जाता है। ठीक है, तुम जाओ, तुम्हारा काम नहीं है, हटो, बढ़िया। ठीक है, अब जैसे वेव की बात हुई तो जब मम्मी ने वो किया होगा तब तुमने वो फील किया होगा कि यार वो वेव के टाइम पे आपको काफ़ी ज़्यादा स्कैटर्ड पार्टिकल्स दिखे होंगे, जो होते हैं सैंड पार्टिकल्स। ये किसकी वजह से हो रहा है, किस फिनोमिना की वजह से हो रहा है कि सनलाइट में आपको इतनी सारी धूल, और आप कहोगे यार इतना गंदा हमारा रूम है, हाय राम इतना गंदा, पूरे में देखो धूल ही धूल, और आपको बड़ा अजीब सा लगने लगेगा। बल्कि एक्चुअली में वो सब आपके आसपास है, आपको डेली मतलब पूरे टाइम वो आपके पास रहता है, लेकिन पूरे टाइम दिखाई नहीं देता। फुल टाइम के लिए आप उसको नहीं देख सकते, आप उसको सिर्फ तभी देख पाते हो जब सनलाइट इस तरह से विंडोज से एंटर हो रही हो, किसी होल से एंटर हो रही हो, जहां पे वो, अ, डस्ट पार्टिकल्स उस तक कॉन्टैक्ट में आ सकते हैं। और इसी इफेक्ट को हम बुलाते हैं scattering of light. क्या बुलाया जाता है? scattering of light बुलाया जाता है। और आज हम इसी scattering of light के बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, देखेंगे भी कैसे होता है scattering of light हमारी धूप बत्ती की मदद से, लेकिन वो बात की बात है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम हमारा आज का लेक्चर, जिसमें सबसे पहला जो हमारा टॉपिक होगा वो क्या होगा, scattering of light. ओके, अच्छा सा कलर ले लेते हैं, yellow will be good I guess. ठीक है, येलो आओ यार, येलो मजा आता है, येलो के नाम पे गुस्सा हो जाता है। चलो scattering of light scattering of light के बारे में अब हम समझेंगे। किसके बारे में? scattering of light के बारे में अब हम यहाँ पे थोड़ी बहुत जानकारी लेंगे। सबसे पहले स्कैटरिंग क्या होती है, बेसिक मैंने आपको बता दिया है। What is scattering? Scattering of light refers to the phenomena where light is deflected और dispersed in various direction when it interact with particles in its path. मतलब स्कैटरिंग होता कब है? जब लाइट छोटे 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 पार्टिकल्स या छोटे छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, सैंड पार्टिकल्स हो सकते हैं, इन सबसे अपने पाथ में, मतलब देखो ये पूरा रूम है, अभी इस पूरे रूम में मैं झाड़ू लगा दूं, यहाँ पे क्या होगा, बहुत सारी धूल उड़ेगी उड़ेगी। अब मैं एक टॉर्च लाइट, पूरा अंधेरा कर दूं, लेकिन उस एक पर्टिकुलर टॉर्च लाइट से वो धूल आपको दिखाऊं तो पता है वो आपको दिख जाएंगे। वो डस्ट पार्टिकल्स क्यों दिखेंगे? क्योंकि लाइट उन छोटे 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 पार्टिकल से टकरा के डिफ्लेक्ट हो रही, या फिर, या तो डिफ्लेक्शन का काम करती है या फिर डिस्पर्जन का काम करती है, जिसकी वजह से वो विजिबल होती है और तभी हमें क्या दिखाई देता है, scattering. It can only occur when light falls on the suspended particles in the atmosphere causing it to scatter in different direction. और ये कब हो सकता है? जब लाइट क्या होती है, light in proper particular particles पे टकराती है और टकराने के बाद में लाइट अलग-अलग डायरेक्शन में क्या करती है, स्कैटर करती है। अब ये स्कैटरिंग का मेजर फिनोमिना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के लिए, जो है सबसे पहला ये आपको दिखाई दे रहा है, यह है नीला अंबर, नीला आसमान, बहुत ही सुंदर। हमारी हिंदी वाली मैम ने हमें बता रखा है कि हमारा नीला अंबर है, ठीक है, <laughs> नीला अंबर है, आकाश को अंबर बोलते हैं, मुझे भी ऐसे पता चला, ठीक है। तो हमारा नीला आकाश है, मतलब ये स्काई ब्लू दिखने का रीजन क्या है, ये scattering of light की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है? Scattering of light की वजह से ही हमारा स्काई कैसा दिखाई देता है, ब्लू दिखाई देता है। अभी आप सोचते होंगे ना, कभी ऐसा दिमाग में तो आया होगा कि सर ये बात तो बिल्कुल सही कही आपने कि जब मैं छत पे जाता हूँ तो बेसिकली जब डे टाइम होता है तो डे टाइम के टाइम पे मुझे स्काई कैसा दिखाई देता है, बिल्कुल ब्लूइश ब्लूइश। लेकिन मॉर्निंग टाइम पे, मॉर्निंग मतलब जब जस्ट सनराइज हुआ है या फिर इवनिंग टाइम, इवनिंग में तो बहुत प्रॉपर, इवनिंग में तो कई बार मुझे ना पूरा आसमान ही ऑरेंज ऑरेंज दिखाई देने लग जाता है, मतलब पूरा का पूरा आसमान ही मुझे ऑरेंज दिखाई देता है और यहाँ इस कंडीशन में मुझे आसमान नीला दिखाई देता है। ऐसा क्यों, ये क्यों हुआ? इवनिंग टाइम पे कौन सी दुश्मनी हो गई और दिन के टाइम पे कौन सी दोस्ती हो गई कि दिन के टाइम पे तो ब्लू दिखा रहा है और दिन के टाइम पे ऐसा नहीं एक दो मिनट के लिए दिखा रहा है, almost for a period of I guess for more than twelve, मतलब ट्वेल्व आवर्स तो नहीं बोलूँगा, for more than eight to eight to ten hours, इतने एट टू टेन आवर्स के बीच में तो आपको ब्लू दिखाई देता है, but for a certain period of time evening sunset या मॉर्निंग सनराइज के टाइम पे आपको वो ऑरेंज दिखाई देता है। इसके पीछे का मेजर राज क्या है, इसके पीछे का मेजर साइंस क्या है, ये हमें समझना होगा, ठीक है। तो इससे पहले सबसे पहले हम ये देखते हैं एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू कि scattering of light हुई कैसी और scattering of light को हम यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट से समझेंगे। तो आ जाओ, हमारा Tyndall Effect क्या बोला जाता है, हमारा Tyndall Effect बोला जाता है। हाँ तो बच्चों समझ आ गया कैसे स्काई ब्लू दिख रहा है और क्या रीजन था। अभी आपको स्काई मैंने दिखा ना, स्काई कितना सुंदर सुंदर ब्लू ब्लू था, इसके पीछे का मेन रीजन है scattering of light. अब स्कैटरिंग तो आपको अच्छे से समझ में आ गया, स्कैटरिंग में तो किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब मेजर जो कंसिडरेशन आएगी ये आएगी scattering of light के, अ, हमारे जो एप्लीकेशंस है या कहाँ कहाँ पे scattering of light किस तरह से इंपॉर्टेंट फिनोमिना कंसिडर करता है उस पर। अब देखो इससे पहले मैं कुछ बोलूँ, आप ये मजेदार से हमारे चिंकू जी को देख लीजिए, चिंकू जी, चिंटू जी, चिंटू जी, जो चिंटू जी सुबह सुबह उठे बिना कुछ काम धाम के खिड़की पे खड़े हो गए। अब यही हमारे घरों में भी होता है, इतना सुंदर नज़ारा नहीं होता सबके घरों में, कहीं पे सोफे पे तो टॉवल पड़ी होती है, कहीं पिताजी घूम रहे होते हैं, कहीं माताजी कर रहे होते हैं और तुम लोग चाय चाय दे दो मेरे को उड़िया में ऐसे कर रहे होते हैं। तो हर चीज़ में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस होता है, ठीक है। बट ये मॉर्निंग में आपको विजिबल होगा, ऐसा आप अपनी विंडोज़ के पास में देखोगे ना तो ये सेम चीज़ आपको भी दिखाई देगी। बट ये सेम जो लाइट आ रही है, ये लाइट जो, अ, डस्ट पार्टिकल से स्कैटर कर रही है लाइट, उस इफेक्ट को क्या बोलेंगे, मेजर नाम उसका क्या होगा। जैसे यहाँ पे आपने फॉरेस्ट में भी ये चीज़ नोटिस करी होगी, फॉरेस्ट में भी यही होता है, सनलाइट आ रही होती है, फॉरेस्ट में भी आप जब चल रहे होते हैं, नॉर्मल देख रहे होते हैं ना, आपको डस्ट पार्टिकल्स दिखाई दे रहे होते हैं। वो किसकी वजह से, इस पर्टिकुलर पॉइंट की वजह से, और इस पॉइंट को बोला जाता है बोला जाता है हमारा Tyndall Effect. क्या बोला जाता है हमारा? Tyndall Effect बोला जाता है। ये होता है हमारा Tyndall Effect. अब Tyndall Effect के बारे में और समझते हैं। Scattering of light by the particles in its path is called the Tyndall effect. अब किसी भी पार्टिकल, छोटा सस्पेंडेड हो सकता है, बहुत ही ज़्यादा छोटा हो सकता है, या किसी भी particular small small water droplet हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, स्मा-, हम, हमारी एयर हो सकती है, हमारे डस्ट पार्टिकल्स हो सकते हैं, इनसे स्कैटर हुई लाइट को अपने पाथ के थ्रू में जो स्कैटर हो रहे हैं उन सबको क्या बुलाएंगे हम? Tyndall Effect बुलाएंगे। ये समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। चलो Tyndall Effect को इजीली ऑब्जर्व किया जा सकता है जब लाइट की बीम, बीम ऑफ सनलाइट किसी भी डस्टी पार्ट से या डस्टी ऑब्जेक्ट से या फिर जंगलों के कैनोपी, कैनोपी क्या होते हैं, बहुत सारे ट्रीज एक साथ कहीं पे लगे हो फॉरेस्ट में, तो उसमें Tyndall Effect देखा जा सकता है, जैसे आप इस बच्चे की कंडीशन में देख सकते हो और उसी तरह से आप इस फॉरेस्ट में भी देख सकते हो, ठीक है। In a dusty room, the tiny dust particles scatter the beam of light, making its path visible to us. The scattered light enters our eyes, allowing, uh, allowing us to see the beam of light. और आपको पता है डस्टी रूम में क्या होता है, जब डस्ट आती है तो डस्ट की वजह से आप क्लियरली देख सकते हो कि डस्ट जब हवा में उड़ रही है तो उसकी वजह से Tyndall Effect आपको इजीली विजिबल होता है। और Tyndall Effect क्या होता है, scattering of light की वजह से होता है, जो छोटे-छोटे डस्टी पार्टिकल्स की वजह से हमें दिखाई देता है। ये बात आपको समझ में आ गई। ये कैसे हुआ? अब ये छोटे-छोटे डस्टी पार्टिकल्स, अभी इस रूम में अगर मैं लाइट बंद करके आपको ये झाड़ू लगा के दिखाऊं ना तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगी। क्यों? क्योंकि परफेक्टली देखने के लिए ना सनलाइट मैं मस्त मानता हूँ, ठीक है, सनलाइट मेरे को मस्त लगती है, तो वो तुम देखोगे। और मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में कि तुमने क्या ऐसा कुछ देखा था कि हाँ सनलाइट आई, सनलाइट एक पर्टिकुलर पॉइंट पे टक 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 टकराई और टकराते टाइम पे जैसे ही मम्मी ने झाड़ू लगाई तुम ही मार देना थोड़ा सा, इसी बहाने मम्मी खुश तो हो जाएंगी, वहाँ पे डस्ट पार्टिकल्स आए कि नहीं आए, लेकिन मैं तो तुम्हें दिखाऊंगा। तो चलो मैं तुम्हें Tyndall Effect का एक बड़ा ही अच्छा सा, मतलब स्कैटरिंग कैसे हुई और Tyndall Effect कैसे काम कर रहा है वो एक्सपेरिमेंट दिखाता हूँ। आ जाओ मेरे साथ। चलो अभी देखो मैं आपको सिखाने वाला हूँ scattering of light के बारे में। देखो आपने ब्लू स्काई तो देख लिया, अब आपको Tyndall Effect को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। scattering of light में Tyndall Effect एक काफी ज्यादा मेजर की रोल प्ले करता है। अब यहाँ पे वो Tyndall Effect, क्योंकि ना तो यहाँ पे कोई सनलाइट एंटर हो रही है, ना ही यहाँ पे कोई अभी मेजर लाइट फॉर्म्स है। अभी मेजर लाइट फॉर्म्स की कंसिडरेशन में मेरे पास सिर्फ ट्यूबलाइट्स हैं, तो मैं लाऊंगा आपके लिए ट्यूबलाइट को हटा के दो इंपॉर्टेंट लाइट्स जो रहेंगे आपकी, एक तो नॉर्मल टॉर्च और एक लेजर लाइट। और किसकी हेल्प से? हमारी इस धूप बत्ती की हेल्प से, इस धूप की हेल्प से मैं आपको सिखाने वाला हूँ scattering of light के बारे में। तो चलो आओ पहले यहाँ की लाइटें बंद करते हैं, फिर देखते हैं कि आगे क्या होता है। अभी देखो scattering of light में मैं आपको दिखाने वाला हूँ, मैं यहीं पे हूँ, मैं कहीं नहीं गया। देखो ये टॉर्च लाइट आपको दिख रही होगी, थोड़ा थोड़ा रूम में धुआं मैंने कर दिया है जिसकी वजह से ये टॉर्च लाइट आपको विजिबल हो पा रही है। देखो लेकिन कई सारे पॉइंट्स पे ये आपको विजिबल नहीं भी होगी अगर मैं इसको इधर उधर टिल्ट करता हूँ तो। बट अगर मैं इस धूप बत्ती की रेंज में, देखो अभी मैंने क्या किया, इस धूप बत्ती की रेंज में, यानी क्या हो रहा है, इस धूप बत्ती के ये जो स्मोक पार्टिकल है, स्मोक पार्टिकल की वजह से ये स्मोक पार्टिकल इससे टकराते हैं और ये लाइट क्या कर रही है, स्कैटरिंग इफेक्ट को शो कर रही है या फिर Tyndall Effect को शो कर रही है, जिससे आपको ये लाइट बीम बहुत ही अच्छे से दिख पा रही है। तो ये होता है scattering of light का कॉन्सेप्ट। अब देखो जहां पे धूप बत्ती ज्यादा है, जैसे देखो ना, देखना अभी मैंने बिल्कुल एंड पॉइंट पे धूप बत्ती को ज्यादा रखा है, तो धीरे धीरे स्कैटरिंग सबसे ज्यादा मैक्सिमम कहाँ पे होगी, बिल्कुल एंड पॉइंट पे, बट स्टार्टिंग पॉइंट पे बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, एंड पॉइंट पे बहुत ज़्यादा रहेगी। अब मैं अगर इस लाइट को चेंज कर देता हूँ हमारी लेजर लाइट से, तो फिर क्या होगा, चलो लेजर लाइट से चेंज करके देखते हैं। अब देखना, अब मैंने क्या किया है, अभी मैं इसको लेता हूँ और एक लेज़र लाइट को, एक लेज़र लाइट को यहाँ पे मैंने प्रोजेक्ट किया। तो देखो जहाँ जहाँ पे मेरी धूप जाएगी, जहाँ जहाँ पे मेरी धूप जा रही है वहाँ की लेज़र लाइट सबसे ज़्यादा आपको विजिबल होगी। आपको दिखाई दे पा रही होगी कि कहाँ कहाँ पे लेज़र लाइट हमें हल्का फुल्का ही सही, बट एक प्रॉपर स्कैटरिंग का ये सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, क्योंकि ये धूप ही है जो इसको क्या कर रही है, लाइट को स्कैटर करने का ईजिली काम कर पा रही है और हमें इस अंधेरे में भी इस लेज़र लाइट को देखने में बहुत ही ईजिली विजिबल हो पा रहा है due to the Tyndall effect. हाँ तो बच्चों समझ आया Tyndall Effect में स्कैटरिंग कैसे हुई, चलो इतना तो आपको समझ में आ गया। अब चलो एक छोटी सी बात समझते हैं कि स्काई ब्लू मेजर, मतलब मैं बेसिक सा समझा रहा हूँ, इसमें बेसिक कंसिडरेशन आएगी कि आपको पता है हमारी सनलाइट में सेवन कलर्स होते हैं, होते हैं कि नहीं होते? आपको पता है सनलाइट में सेवन कलर्स कौन कौन से होते हैं? विबग्योर होते हैं, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, होते हैं कि नहीं होते? बिल्कुल होते हैं। अब विबग्योर आपको पता है कि ये हमारे जो सनलाइट आ रही है, सनलाइट के अंदर में सेवन कलर्स हैं। आपको ये पता चल गया लाइट की स्कैटरिंग हो रही है और स्कैटरिंग की वजह से जो मैंने अभी आपको स्काई दिखाया था, स्काई कैसा दिख रहा है, बिल्कुल आपका ब्लू ब्लू दिख रहा है, ब्लूइश दिख रहा है। अब ये नज़ारा आपको पता है कहाँ पे दिखेगा, ये नज़ारा मोस्ट, मतलब मैं कहूँगा बहुत कम विजिबल होता है, लेकिन होता है। जैसे आप कभी बाइक चला रहे हो ना, आपको दिखेगा पूरे आसमान में बादल है, लेकिन जहाँ जहाँ बादलों का पैचेस कम होता है ना, वहाँ से सनलाइट एंटर करते हुए दिखाई देती है। और ये भी Tyndall Effect का एक अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है, बिल्कुल है भी, मुझे भी दिख रहा है, आपको भी दिख रहा होगा कि बादल पूरे स्काई में, लेकिन कुछ जगह पे जहाँ जहाँ पे बादल नहीं है, इन पर्टिकुलर पॉइंट्स पे, इन पर्टिकुलर पॉइंट्स से सनलाइट क्या हो रही है, पास हो पा रही है। और यही है Tyndall Effect का मेजर रीजन, ठीक है। Tyndall Effect कहाँ से यहाँ पे कंसिडर हो रहा है ये आपको समझ में आ गया। लेकिन अभी ये स्काई ब्लू क्यों दिख रहा है? अभी अगर हम विबग्योर की बात करें तो आपको पता है वॉयलेट की सबसे कम वेवलेंथ होती है और रे, आ, देखो वॉयलेट की सबसे ज्यादा, सॉरी वॉयलेट की सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होती है और रेड की सबसे कम वेवलेंथ होती है, और कम वेवलेंथ वाले स्कैटर हो सकते हैं। फिर ब्लू ही क्यों दिख रहा है? देखो ऐसे समझो, मैं आपको बता रहा हूँ विबग्योर आर और वी, ठीक, आर की सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी सबसे कम वेवलेंथ, वॉयलेट की सबसे ज़्यादा वेवलेंथ सबसे कम फ्रीक्वेंसी। फिर ये ब्लू ही क्यों लिया गया? ये ब्लू लेने के पीछे मेजर कंसिडरेशन क्या आई? ये ब्लू ही क्यों आया? अभी स्काई ब्लू क्यों दिख रहा है? ग्रीन भी तो दिख सकता था, येलो, ऑरेंज, या चलो कम की बात करें तो वॉयलेट दिख जाता है, इंडिगो दिख जाता है, ब्लू क्यों दिखा? ब्लू के पीछे का मेजर रीजन ये है, टिंडल ने सबसे पहले तो ये आपको पहले ही बता दिया था, लाइट जब भी किसी छोटे पार्टिकल से, डस्टी पार्टिकल हो सकता है, कोई भी लिक्विड हो सकता है, एयर में हमारे आपको पता है मॉइस्चर है, मॉइस्चर पे टकराने के बाद भी लाइट स्कैटर होती है, होती कि नहीं होती? बिल्कुल, इसी की वजह से Tyndall Effect हो रहा है, उसने अपने नाम पे ही Tyndall Effect डाल दिया था, ये तो आपको पता चल गया, बहुत बढ़िया। लेकिन अब Tyndall Effect से ये स्काई के ब्लू होने के पीछे का मेजर रीजन क्या है? स्काई के ब्लू होने के पीछे का मेजर रीजन बच्चों ये आता है कि ब्लू लाइट, जो ब्लू लाइट होती है ना आसमान में, ब्लू लाइट बहुत ही जल्दी क्या हो जाती है, स्कैटर हो जाती है। ब्लू लाइट बहुत ही जल्दी स्कैटर हो जाती है रेड लाइट के कंपैरिजन में। किसके कंपैरिजन में? रेड लाइट के कंपैरिजन में ब्लू लाइट बहुत ही जल्दी स्कैटर हो जाती है। बात समझ में? जो हमारी रेड लाइट है ना, इसके कंपैरिजन में ब्लू लाइट ज़्यादा स्कैटर होती है और जो ज़्यादा स्कैटर होगा वही हमें आसमान में दिखाई देगा। हमारा आसमान, हमारा अंबर नीला क्यों है, क्यों? उसके पीछे का मेजर रीज़न ये है कि ब्लू लाइट बहुत ही ज़्यादा जल्दी स्कैटर होती है और ज़्यादा स्कैटर होने वाली लाइट ही तो आपको ज़्यादा दिखाई। रेड लाइट स्कैटर नहीं होती तभी तो उसको सिग्नल्स में यूज़ किया जाता है। अभी एक्सक्लेमेशन सिग्नल्स होता है, रोड सेफ्टी सिग्नल्स होते हैं, ट्रैफिक के सिग्नल्स होते हैं, कहीं पर स्टॉप डेंजर का सिग्नल होता है, वो रेड में क्यों होता है? क्योंकि लाइट स्कैटर नहीं करती, एक ही पॉइंट पे कॉम्पैक्ट रहती है, इस तरह से कॉम्पैक्ट रहती है। मान लो मैंने ट्रायंगल शेप का कोई भी एक साइन बोर्ड लिया, ठीक है, अभी ट्रायंगल शेप का साइन बोर्ड उसको आपको दूर से देख के समझ आना चाहिए। अगर मैं उसमें ब्लू कर दूंगा ना आपको नहीं दिखाई देगा, बहुत पास आके दिखाई देगा, लेकिन रेड कर दूंगा, रेड स्कैटर नहीं होता, तो वो एक पॉइंट पे फिक्स रहता है, इसलिए आपको दूर से ही दिख जाता है। एम्बुलेंस पे रेड कलर में क्यों लिखा जाता है, ब्लू में क्यों नहीं लिखा जाता, वॉयलेट येलो ऑरेंज में क्यों नहीं लिखा जाता? क्योंकि रेड लाइट स्कैटर नहीं होती, इसकी वजह से दूर से दिख जाता है। एम्बुलेंस, पुलिस या कोई भी मंत्री संतरी तंत्री की गाड़ी आ रही है, इसलिए वहीं पे बात को रोक दिया जाता है, वहीं पे हटा दिया जाता है सबको और वहां से गाड़ी निकल जाती है। और रेड लाइट का ही इन चीज़ों में यूज़ होता है। और ब्लू लाइट स्कैटर ज़्यादा होती है, ब्लू लाइट की स्कैटरिंग ऑलमोस्ट टेन टाइम्स ज़्यादा होती है रेड लाइट से। तो सोचो टेन टाइम्स ज़्यादा हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है हमें सबसे ज़्यादा क्या दिखाई देना है, ब्लू लाइट ही दिखाई देने वाली है। ये बात समझ में आ गई यहाँ तक? यहाँ तक किसी को भी कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, समझ में आया? यहाँ तक किसी को भी कोई सॉर्ट ऑफ प्रॉब्लम मेरे अकॉर्डिंग तो नहीं आनी चाहिए, आपके अकॉर्डिंग आ रही है तो भग जाओ यहाँ से, मेरे अकॉर्डिंग तो नहीं आनी चाहिए, ठीक है। बाकी कोई भी दिक्कत हो let me know in the comment section. I don't think इसमें किसी को भी कोई प्रॉब्लम आएगी क्योंकि ये तो बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट था। बट हाँ, Tyndall Effect अच्छे से खुद देख के मुझे बताओगे कि क्या सुबह सुबह तुमने ये चीज़ नोटिस करी या नहीं, और अगर करी तो फिर मुझे ये भी बताना कि कब करी और कैसे करी। और मम्मी ने झाड़ू मारा था या तुमने? तुम तो नहीं मारोगे पर मारो तो बड़ा अच्छा है, मम्मी को भी अच्छा लगेगा, मुझे भी अच्छा लगेगा, मुझे क्या अच्छा लगेगा, मम्मी को ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो ओके, तो with that note thank you so much for watching the video. मिलता हूँ आपसे बहुत जल्दी नए वीडियो में, नए लेक्चर, नए कॉन्सेप्ट, नए एक्सपेरिमेंट। और मेरे हिसाब से अब हमारे लास्ट टॉपिक ही बचा हुआ है तो उस टॉपिक को थोड़ा सा अच्छे से समझेंगे, जहाँ पे ये रेड लाइट वाला जो कॉन्सेप्ट है, रेड मतलब मैं बोलूँगा स्काई ऑरेंज क्यों दिखता है सनराइज सनसेट वाले टाइम पे, उसके बारे में हम बात करेंगे। स्काई ब्लू क्यों हो रहा है इसको थोड़ा सा डिटेल में और समझेंगे, लाइट की स्कैटरिंग प्रॉपरली कैसे देखी जा रही है वो भी समझेंगे। तो मिलता हूँ आपसे उसी लेक्चर में बहुत जल्दी नए वीडियो, नए कॉन्सेप्ट और कुछ मज़ेदार एक्सपेरिमेंट के साथ में। बने रहना मेरे साथ। Till then good bye, take care, see ya.